नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है जिसने फ्रांस, रूस और जर्मनी की नींदें उड़ाकर रख दी है। वहीं भारत के लिए बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि अगर भारत इस हथियार को कंसिडर करता है तो भारत की ताकत, खास करके भारतीय नौसेना की ताकत बहुत बढ़ जाएगी। और ये सिर्फ हथियार का Offer तो मिला ही है भारत को, हथियार तो जबरदस्त है ही, साथ ही जो Offer मिला है इसके साथ भारत को वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है, जो और कहीं से भी भारत को नहीं मिल रहा है। और टेक्नोलॉजी और ट्रांसफ़र तो शत प्रतिशत है, इतना घातक हथियार, इतना एडवांस हथियार कि अभी तक का सबसे नया हथियार बताया जा रहा है, उसमें भी भारत को शत प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी इसका मिलेगा। तो यानी ज़बरदस्त Offer है और मैं आपको सब कुछ डिटेल से इसके बारे में बताने वाला हूं, तो मेरे साथ आप इस वीडियो तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों S80 Plus आप में से नब्बे फीसदी से ज़्यादा लोग इसके बारे में नहीं जानते होंगे। क्यों? क्योंकि एकदम से ये नया है, इसके बारे में किसी ने नहीं सुना। इतना नया है कि जिस देश ने इसे बनाया है उस देश में भी अब इसके टेस्ट एंड ट्रायल ही चल रहे हैं, यानी कि बिल्कुल लेटेस्ट है और हर टेक्नोलॉजी इसकी में बिल्कुल नई है। और अगले साल इसे सेना में वहाँ की शामिल किया जाएगा और वहाँ अपनी सेना में शामिल करने से पहले इन्होंने भारत को इसका Offer दे दिया है। तो उससे पहले मैं आपको इस हथियार के बारे में बताऊं, यह जान लेना जरूरी है कि भारत को ये Offer दिया क्यों गया है। दरअसल भारत का एक प्लान है कि चीनी सबमरीनों को धूल चटानी है। चीन के पास सत्तर से ज़्यादा सबमरीन है और भारत के पास बीस है, ये बात सबको पता है। और भारत सिर्फ एक ही तरीके से चीन को बीट कर सकता है कि भारत के पास चीन से ज़्यादा एडवांस सबमरीन हो, क्योंकि चीन के पास सत्तर सबमरीन तो है, लेकिन वो सारी सोवियत युग की हैं, यानी सन दो हज़ार से पहले बनी हुई हैं और वो आज की टेक्नोलॉजी से मैच नहीं करती। अगर भारत ऐसी सबमरीन खरीद लेता है जो भारी मात्रा में टेक्नोलॉजी लेकर अपने साथ आती हो तो उन्हें आसानी से बीट किया जा सकता है। तो इसी को देखते हुए भारत ने प्लान बनाया है कि भारत छह एडवांस सबमरीन खरीदेगा और साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी उन देशों से लेगा और फिर ऐसी सबमरीन भारत में बनने लगेंगी। तो इसी को लेकर भारत को तमाम देशों से, फ्रांस से, जर्मनी से और रशिया से हमें Offer मिला था कि हम आपको सबमरीन भी देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र भी करेंगे। लेकिन सभी को उम्मीद थी कि फ्रांस का या फिर रशिया में से किसी एक को चुना जाएगा, मोस्ट लाइकली फ्रांस का नंबर आने वाला था। लेकिन एंड टाइम पर Spain ने एंट्री मार ली है और वो भी सबसे एडवांस, सबसे लीथल और सबसे नई सबमरीन के साथ में। और इस सबमरीन का नाम है S20 Plus. ये Spain की सबसे नई सबमरीन है, यहाँ तक कि अगले एक डेढ़ साल में ही Spain की नौसेना में इसे शामिल किया जाएगा। आपको बता दूं कि इसकी कुछ खासियतें हैं, जैसे कि इसकी जो रेंज है आठ हज़ार किलोमीटर है, जो बहुत ही मैसिव है। इसके अलावा इसकी जो टेस्ट डेप्थ है, यानी कि कितनी गहराई तक जा सकती है, जो भारत को अभी तक Offer हो रही थी वो पाँच सौ साढ़े पाँच सौ तक थी।
ये जो सी सबमरीन है, ये 620 से भी ज़्यादा मीटर गहराई में जा सकती है, यानी कि काफ़ी अच्छी डेप्थ है और जितनी ज़्यादा गहराई में जाएगी, यानी कि उतनी ज़्यादा स्टेल्थ, उतनी ज़्यादा ये एक तरीके से ना पकड़ में आने वाली सबमरीन बन जाती है। और सबसे अच्छी चीज़ इस Offer के साथ हमें जो Spain दे रहा है वो है कि शत प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र। उन्होंने कहा कि हर एक चीज़ की टेक्नोलॉजी भारत को ट्रांसफ़र कर दी जाएगी, शत प्रतिशत कुछ भी नहीं हम छोड़ेंगे। ये सबसे तगड़ा Offer भारत को मिल चुका है Spain की तरफ से और अब Spain ने पूरे गेम को पलट दिया है और इस प्रोजेक्ट के तहत Spain अब इस रेस में सबसे आगे हो गया है और मोस्ट लाइकली उम्मीद की जा रही है कि ये सबमरीन चुनी जा सकती है, क्योंकि जो बाकी सबमरीन है एक तो पुरानी बहुत है, दूसरी बात यह कि उसमें टेक्नोलॉजी कुछ ना कुछ वो देश रख लेते हैं, यानी कि 100% टेक्नोलॉजी ट्रांसफर वो नहीं देंगे। ये सबसे अच्छा Offer है और काफ़ी हद तक कॉस्ट की कटिंग हो जाएगी और नई सबमरीन भारत को मिल जाएगी, जो आने वाले 20, 30, 40 सालों तक कोई भी दिक्कत भारत को नहीं मिलने वाली। इसी टेक्नोलॉजी पर बेस भारत फिर खुद ही सबमरीन बनाना शुरू कर देगा, फिर हमें खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये सबसे अच्छा Offer मुझे लगता है भारत को ये मिला है और सबमरीन भी काफ़ी लीथल है। मैंने इसके बारे में स्टडी किया है, जल्द ही मैं इसको लेकर डिटेल वीडियो भी लेकर आऊँगा और इसके बारे में आपको बताऊंगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपना जो व्यू पॉइंट है कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you for watching video.